Hello everyone, welcome to GATE Academy Plus. मैं हूं Venugopal Sharma और मैं आपको पढ़ा रहा हूं Thermodynamics. हमारे चैनल्स पे आप लोगों के जो व्यूज़ हैं वो बहुत अच्छे आ रहे हैं। हमको बहुत खुशी है कि आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं और हमारे चैनल को आप लाइक कर रहे हैं। कमेंट सेक्शंस में बहुत से स्टूडेंट्स ने कमेंट किया था कि Thermodynamics का जो सब्जेक्ट है मैकेनिकल इंजीनियरिंग का, वो जल्द से जल्द हमारे चैनल पे स्टार्ट किया जाए। तो उनकी डिमांड को ध्यान में रखते हुए हम ये जो Thermodynamics का सब्जेक्ट है वो हमारे चैनल पे हम आज स्टार्ट कर रहे हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे कि Thermodynamics क्या है और जो हमारा ये वीडियो लेक्चर्स की जो सीरीज चालू हुई है Thermodynamics में, उसका जो सिलेबस है वो क्या-क्या होगा और इस वीडियो लेक्चर की सीरीज में हम कौन-कौन से टॉपिक्स कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो लेक्चर। सो, जो सब्जेक्ट का नाम है Thermodynamics, ये दो ग्रीक वर्ड्स को कंबाइन करके बनाया गया है। The first Greek word is therm, T H E R M E, therm, ठीक है, and second Greek word is dynamis, D Y N A M I S, dynamis. Therm का मतलब होता है हीट एंड डायनामिस का मतलब होता है पावर। ओके, सो Thermodynamics उस सब्जेक्ट को कहते हैं हम जो कि हीट को पावर में एंड पावर से heat, that is basically energy interaction, heat को पावर में कन्वर्ट करना और पावर को हीट में कन्वर्ट करना, इस साइंस से जो सब्जेक्ट डील करता है that is known as thermodynamics. Okay, तो Thermodynamics को हम लोग इस तरह से समझ सकते हैं। सो, यहां पर से समझ आ रहा है कि Thermodynamics में हम लोग बेसिकली एनर्जी इंटरेक्शन के साथ डील कर रहे हैं, ठीक है। व्हाट इज एनर्जी, सबसे ले जाना जरूरी है। व्हाट इज एनर्जी? एनर्जी बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड टर्म है समझाने के लिए, लेकिन इसकी सबसे इजीएस्ट डेफिनेशन जो हम जानते हैं that is energy is defined as capacity to do work, ठीक है, कार्य करने की क्षमता को ही ऊर्जा कहते हैं, ये हम जानते हैं स्कूल लेवल से। सो, जितनी ज्यादा आपके पास एनर्जी होगी आप उतना ज्यादा वर्क कर सकते हो, ठीक है। So that is the fundamental definition of energy. तो एनर्जी को यहां से समझते हैं हम लोग, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी जो हम जानते हैं, जो principle of conservation of energy है, उससे हमको पता है कि एनर्जी को एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट किया जा सकता है, ठीक है। सो वैसे ही हम एनर्जी को किसी भी वर्क के फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं। And what is power? Power is nothing but rate of doing work, ठीक है, that of rate of doing work is known as power. जिस रेट से आप वर्क करते हो उसी को हम पावर कहते हैं, ठीक है। सो हीट को जब हम पावर में कन्वर्ट करते हैं या पावर को हम जब हीट में कन्वर्ट करते हैं तो हम बेसिकली एक एनर्जी ट्रांसफर प्रोसेस का यूज कर रहे हैं, जिससे जो भी मटेरियल है, जो भी मैटर है, चाहे वो सॉलिड हो, लिक्विड हो, गैस हो, उसकी फिजिकल स्टेट में, है ना, उसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज में चेंजेस आते हैं। तो यहां से हम एक डेफिनेशन देखते हैं बहुत अच्छी Thermodynamics की, that thermodynamics, thermodynamics is the science of energy interaction, energy interaction and its effect, and its effect on physical properties of matter. ठीक है, अब जो हम जानते हैं जो मैटर है वो तीन तरह का होता है, that is solid, liquid and gas. So तीनों तरह के मैटर्स में हम लोग देखते हैं कि जब भी एनर्जी इंटरेक्शन होगा तो उसके फिजिकल प्रॉपर्टीज में चेंज होगा। ठीक है, अब यहां पर देखते हैं कि what does it mean by physical properties. Physical properties, देखिए फिजिकल प्रॉपर्टी को सबसे इजीएस्ट तरीके में हम, अगर हमको समझना है तो फिजिकल प्रॉपर्टी का मतलब ये है कि जिसे हम अपने नॉर्मल जो सेंसेस अवेलेबल है हमारे पास, जैसे कि आंख, कान और हमारा जो टच है, तो इन सेंसेस से, हमारे ह्यूमन सेंसेस से हम जिन प्रॉपर्टीज को ऑब्जर्व कर सके that is called physical properties. जैसे कि हम किसी चीज को देख करके, दो ऑब्जेक्ट्स को देख करके बता सकते हैं कि ये एक फर्स्ट ऑब्जेक्ट बड़ा है एंड सेकंड ऑब्जेक्ट छोटा है। ठीक है, हम छू करके बता सकते हैं ये गर्म है या ये ठंडा है। तो इस तरह की प्रॉपर्टी जिसको हम नॉर्मल ह्यूमन ऑब्जर्वेशन से जान सकते हैं, ऐसी प्रॉपर्टीज को फिजिकल प्रॉपर्टीज बोलते हैं। ठीक है, सो जब एनर्जी इंटरेक्शन होता है, जैसे कि मैं बात करूं पानी, है ना, मैंने वाटर लिया किसी कंटेनर में, वाटर में जैसे जैसे मैं हीट ट्रांसफर करूंगा, उसको गर्म करते जाऊंगा, नीचे आग लगा दूं उसका, उसको मैं गर्म करना चालू करूं तो देखूंगा वाटर का टेम्परेचर बढ़ने लग जाएगा। और इस टेम्परेचर को मैं नॉर्मल अपने सेंस से, पहले अगर मैं उसको टच करूं तो पहले पानी, पानी जो था वो कूल था, ठंडा था, जैसे ही मैंने उसको हीट सप्लाई करना चालू किया पानी का टेम्परेचर इंक्रीज होने लग गया। सो, यहाँ पर मुझे समझ आ रहा है कि एनर्जी इंटरेक्शन हो रहा है। ठीक है, heat is a form of energy. ये सब हम और डिटेल में जैसे जैसे आगे मॉड्यूल हमारा बढ़ेगा वैसे वैसे हम देखेंगे, अभी सिर्फ हम एक इंट्रोडक्शन लेवल पे देख रहे हैं चीजों को। सो, ठीक है, सो जैसे जैसे मैं हीट देना चालू किया वाटर को, वाटर का टेम्परेचर इंक्रीज होना चालू हुआ। ठीक है, अब उसके बाद देख रहा हूं मैं कुछ देर बाद कि जो वाटर था वो बॉयल होना चालू हुआ। ठीक है, उस माने कि उसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज में जो चेंजेस हैं वो मैं ऑब्जर्व कर सकता हूं। ठीक है, उसमें जो चेंजेस हो रहे हैं वाटर में वो मैं ऑब्जर्व कर सकता हूं। तो यहां से एकदम क्लियर होता है कि thermodynamics is the study of energy interaction, हम इस एनर्जी इंटरेक्शन की डिस्कस करते हैं, and its effect on physical properties of matters. ठीक, अब एक और बहुत ही आ, मतलब पॉपुलर डेफिनेशन है Thermodynamics की, that is thermodynamics is study of three E's. Thermodynamics में हम थ्री ईज की स्टडी करते हैं। ठीक है, थ्री ईज। अब वो थ्री ईज क्या है? First E is energy, first E is energy. ठीक है, जैसे कि हमने देखा कि हम एनर्जी के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, एनर्जी को एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट कर रहे हैं। ठीक है, सेकंड हम देखते हैं एंट्रोपी।
एंट्रोपी, एंट्रोपी के बारे में हम स्कूल लेवल इस स्टडी से सिर्फ इतना जानते हैं कि entropy is the measure of randomness of any system, ठीक है। लेकिन जब हमारा ये सब्जेक्ट कवर हो जाएगा तो उसके बाद हम एकदम एग्जैक्टली बता पाएंगे कि ये एंट्रोपी होती क्या है किसी भी ऑब्जेक्ट की, किसी भी प्रोसेस में, है ना, या किसी भी, किसी भी चीज की एंट्रोपी क्या होती है, ठीक है। ये क्या बताता है, एंट्रोपी में चेंज होता है तो क्या होता है, एंट्रोपी में अगर रिडक्शन होता है किसी सिस्टम के तो उसका क्या मतलब होता है, ये सब हम लोग समझ पाएंगे, ठीक। थर्ड होता है आपका इक्विलिब्रियम, थर्ड होता है इक्विलिब्रियम। सो तीन ईज के हम स्टडी करते हैं, एनर्जी, एंट्रोपी एंड इक्विलिब्रियम, ठीक है। अब यहां पर हमको समझना है कि जब हम फिजिक्स में आते हैं, ठीक है, तो फिजिक्स में जो मैकेनिक्स है और जो Thermodynamics है दोनों में कई डिफरेंसेस हैं, ठीक है। जो मैकेनिकल इक्विलिब्रियम होता है, यानी जब हम मैकेनिक्स में इक्विलिब्रियम की बात करते हैं, so that is the equilibrium of forces, ठीक है, that is the equilibrium of forces. लेकिन Thermodynamics में जब हम इक्विलिब्रियम की बात करते हैं तो ये इक्विलिब्रियम और ब्रॉड होता है, ठीक है। थर्मोडायनामिक इक्विलिब्रियम क्या होता है मैं आपको एक ब्रीफ में बताना चाहूंगा। देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल हम समझते हैं कि मैकेनिकल इक्विलिब्रियम क्या होता है। मैकेनिकल इक्विलिब्रियम हम तब कहते हैं जब किसी भी ऑब्जेक्ट पे लगने वाले फोर्सेस का समेशन जीरो होता है। Algebraic sum of forces acting on a body is when zero, इसको बोलते हैं मैकेनिकल इक्विलिब्रियम, ठीक है। अब एक केमिस्ट्री की सब्जेक्ट की जब हम बात करते हैं तो वहां पर हम केमिकल इक्विलिब्रियम की बात करते हैं। केमिकल इक्विलिब्रियम होता है, सपोज दो केमिकल्स हैं ए एंड बी, ठीक है। ए और बी को जब मैं रिएक्ट किया, यानी कि जब मैंने ए प्लस बी किया तो मुझे केमिकल मिले सी प्लस डी, ठीक है। अब अगर सी प्लस डी को मिलाने से मुझे वापस ए प्लस बी पॉसिबल है, मतलब A plus B is equal to C plus D अगर पॉसिबल है तो C plus D is equal to A plus B भी अगर पॉसिबल है, है ना, तो इसको बोलते हैं केमिकल इक्विलिब्रियम। केमिकल इक्विलिब्रियम। यहां पर मैं एक चीज बताना चाहूंगा, केमिकल इक्विलिब्रियम की और भी डेफिनेशंस है और भी क्राइटेरियाज है, this is one of the criterias, ठीक है। तो केमिकल इक्विलिब्रियम ये रहा, ठीक। अब इसके बाद आता है टेम्परेचर इक्विलिब्रियम। टेम्परेचर इक्विलिब्रियम, ठीक है। हमने मैकेनिकल इक्विलिब्रियम देख लिया, हमने केमिकल इक्विलिब्रियम देख लिया, this was your chemical equilibrium, ठीक है। अब देखते हैं टेम्परेचर इक्विलिब्रियम। देखिए यहां पर क्या कहना, क्या मतलब है कि अगर दो बॉडी आपस में इंटरेक्ट करें, एक दूसरे के कांटेक्ट में आए, और उन दोनों का जो टेम्परेचर है आफ्टर बीइंग इन कांटेक्ट, कुछ समय बाद अगर उनका टेम्परेचर हीट फ्लो होगा कांटेक्ट में आने के कारण, तो हीट फ्लो होने के कारण उनका टेम्परेचर कुछ समय बाद बराबर हो जाए, तो उसको कहेंगे टेम्परेचर इक्विलिब्रियम, ठीक है। या फिर इसको थर्मल इक्विलिब्रियम भी कहते हैं, और it is also known as thermal equilibrium, thermal equilibrium, टेम्परेचर इक्विलिब्रियम और थर्मल इक्विलिब्रियम भी इसको कहते हैं, ठीक है। सो, अगर कोई substance mechanical, chemical and thermal equilibrium में रहे तब उसे कहते हैं हम थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम। सो इक्विलिब्रियम और थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम का मतलब होता है mechanical plus chemical plus thermal. Okay, mechanical equilibrium मतलब summation of forces is zero, chemical equilibrium यानी कि A plus B is equal to C plus D, then C plus D is equal to A plus B. Chemical reactions में पॉसिबल हो तो केमिकल इक्विलिब्रियम। अगर हीट इतना हीट फ्लो होने के बाद अगर दो ऑब्जेक्ट्स का टेम्परेचर इक्वल हो जाए तो उसको कहते हैं थर्मल इक्विलिब्रियम। तो अगर कोई object mechanical, chemical and thermal तीनों इक्विलिब्रियम में है तो उस उसको हम कहेंगे थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम में। So thermodynamics is study of these three E's, ठीक है, energy, entropy and equilibrium. So यहां पर हमारा जो एक बेसिक इंट्रोडक्शन था Thermodynamics के बारे में वो यहां पर हम लोगों का हुआ। अब मैं आपको बताना चाहूंगा कि Thermodynamics जो है उसमें भी दो अप्रोचेस हैं। Okay, first is the microscopic approach, microscopic approach, second is macroscopic approach, macroscopic approach, ठीक है। जो माइक्रोस्कोपिक अप्रोच है, जैसे कि नाम से पता चल रहा है, हम उसमें बहुत छोटे-छोटे पार्टिकल्स के लेवल पे जाकर के, यानी कि एटॉमिक एंड मॉलिक्यूलर लेवल पे जाकर के हम किसी भी ऑब्जेक्ट की थर्मोडायनेमिक बिहेवियर की स्टडी करेंगे, किसी भी मैटर की थर्मोडायनेमिक बिहेवियर की स्टडी करेंगे। सो, सो दिस इज और it is the study of average behavior of molecules constituting the matter. Matter Jin molecule से मिलकर के बना है उनके एवरेज बिहेवियर को हम इसमें स्टडी करेंगे, दैट इज माइक्रोस्कोपिक अप्रोच। जिस जब हम माइक्रोस्कोपिक अप्रोच यूज करते हैं Thermodynamics में तो जो सब्जेक्ट हमको मिलता है that is known as statistical thermodynamics. Statistical thermodynamics हम कहते हैं, ठीक है, ओके। कुछ कुछ फिनोमिनास जो हमारे हैं, जो हम अभी करंट हम लोग अपने अप्रोच में देखने वाले, हमारा जो सिलेबस उसमें देखने वाले, उसमें कुछ कुछ कंसेप्ट हम लोग इसका यूज करेंगे, माइक्रोस्कोपिक अप्रोच का यूज करेंगे। अब मैक्रोस्कोपिक अप्रोच क्या होता है? जब हम लोग मॉलिक्यूलर लेवल पे स्टडी नहीं करते, जनरल लेवल पे हम जब स्टडी करते हैं किसी भी मैटर को, that is known as microscopic approach. So when matter is not studied at molecular level, ठीक है, मतलब जो एवरेज बिहेवियर ऑफ मॉलिक्यूल्स है, जब हम उनकी स्टडी नहीं करते हैं तो that is known as macroscopic approach. जब मैक्रोस्कोपिक अप्रोच इंप्लीमेंट किया जाता है Thermodynamics पे, तो जो हमारे पास सब्जेक्ट आता है that is known as classical thermodynamics, classical thermodynamics. और यही वो सब्जेक्ट है जो हम अभी हमारे करंट मॉड्यूल में डील करने वाले हैं। ओके, तो यहाँ पर पूरी जो इंट्रोडक्शन थी Thermodynamics की वो यहाँ पर हमारी खत्म होती है। अब हम बिना टाइम गवाए देखते हैं कि जो हमारा सिलेबस है इस मॉड्यूल में वो क्या होगा। सो, चलिए अब देखते हैं जो हम सिलेबस फॉलो करने वाले हैं हमारे Thermodynamics के जो सीरीज ऑफ वीडियो लेक्चर्स हैं उसमें। तो जो हमारा फर्स्ट मॉड्यूल होगा, फर्स्ट मॉड्यूल में हम पढ़ेंगे Introduction to Thermodynamics. ठीक है, आज हमने कुछ कुछ ब्रीफिंग्स ली हैं जो और हमारे हमको जो रिक्वायर्ड डिटेल्स है Thermodynamics के बारे में, उसके ओरिजिन के बारे में, वो हम यहाँ पर कवर करेंगे। उसके बाद हम देखेंगे Thermodynamics सिस्टम। मॉड्यूल वन में हम पढ़ेंगे Thermodynamics सिस्टम, जानेंगे कि Thermodynamics सिस्टम क्या होता है, कितने टाइप के होते हैं। हम स्कूल में पढ़ा होगा हमने open system, close system and isolated system, है ना। सो वही हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं और उसको डिटेल में पढ़ेंगे। ठीक, उसके बाद देखेंगे थर्मोडायनामिक प्रॉपर्टीज क्या क्या होती है, थर्मोडायनामिक प्रॉपर्टीज के बारे में पढ़ेंगे, थर्मोडायनामिक इक्विलिब्रियम के बारे में पढ़ेंगे। आज ही मैंने आपको कुछ उसके बारे में इंट्रोडक्शन दिया हुआ है, मॉड्यूल वन में भी हम उसको पढ़ेंगे। ठीक है, देन हम देखेंगे क्वासिस्टैटिक प्रोसेस क्या होता है। ठीक है, उसके बाद देखेंगे मॉड्यूल वन में introduction to law of thermodynamics. ठीक है, हम जानते हैं Thermodynamics में कुछ कुछ लॉज हैं, that is zeroth law, first law of thermodynamics and second law of thermodynamics. तो ये जो लॉ है उनके इंट्रोडक्शन देखेंगे, हम जानेंगे कि ये लॉ क्या है और किन चीजों से डील करते हैं। ठीक है, सिर्फ उतनी ब्रीफिंग हम यहाँ पर देखेंगे। उसके बाद हम जानेंगे टेम्परेचर क्या होता है और सबसे पहला लॉ Thermodynamics का हम देखेंगे, that is zeroth law of thermodynamics. और इसके साथ हमारा जो मॉड्यूल वन है वो एंड होगा। यहां पर मैं बताना चाहूंगा कि जो इसका मॉड्यूल का जो डिजाइन किया गया है हमारा, वो यूनिवर्सिटी पॉइंट ऑफ व्यू से भी किया गया है। मतलब अगर कोई एकदम जीरो लेवल का स्टूडेंट है जो फर्स्ट टाइम इंजीनियरिंग Thermodynamics पढ़ रहा है, उसको भी बहुत अच्छे से समझ आने वाला है। ठीक है, अगर आप GATE की तैयारी कर रहे हो, अगर आप एसएससी की तैयारी कर रहे हो या फिर आप ESE की भी तैयारी कर रहे हो, तो भी ये वीडियोस आपको बहुत हेल्पफुल रहेंगे। यहाँ जो क्वेश्चंस कराए जाएंगे और जो कॉन्सेप्ट्स बताए जाएंगे, जो ट्रिक्स बताए जाएंगे, वो सारे GATE, ES और एसएससी के जो पैटर्न है, जो उसके क्वेश्चन की फ्रेमिंग है, उससे मैच करेंगे, उससे डील करेंगे। तो ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है। ठीक है, सो इसके बाद हम देखेंगे कुछ न्यूमेरिकल्स जो सारे टॉपिक्स को कवर करेंगे, जो कि GATE और वेरियस यूनिवर्सिटीज में आए हुए वो टॉपिक्स हम देखेंगे इस मॉड्यूल वन पे। उसके बाद मॉड्यूल वन खत्म होगा, देन हम स्टार्ट करेंगे मॉड्यूल टू। मॉड्यूल टू में हम पढ़ेंगे वर्क एंड हीट ट्रांसफर। ठीक है, वर्क एंड हीट ट्रांसफर हम देखेंगे कि क्या होता है, किस तरीके का फिनोमिना है, ये कैसे होता है और किस किस तरह से होता है। तो सबसे पहले देखेंगे work transfer and heat transfer का टॉपिक। बेसिक इसमें जो इंट्रोडक्शन है, what is work transfer, what is heat transfer, ये हम समझेंगे। देन हम वर्क के बारे में समझेंगे, that is PdV work. PdV work क्या होता है, उसको कैसे कैलकुलेट करते हैं, अलग-अलग तरह के जो प्रोसेस होते हैं Thermodynamics में, उन उन प्रोसेस में वर्क कैसे कैलकुलेट करना है हमको, ये हम यहाँ देखेंगे। उसके बाद समझेंगे कि पाथ फंक्शन और पॉइंट फंक्शन क्या होता है। पाथ फंक्शन जो पाथ पे डिपेंड करता है और पॉइंट फंक्शन जो कि पॉइंट पे डिपेंड करता है, उसे हम ये पाथ फंक्शन और पॉइंट फंक्शन रिस्पेक्टिवली ऐसा कहते हैं, ठीक है। तो हम पाथ फंक्शन पॉइंट फंक्शन को डिटेल में समझेंगे यहाँ पर Thermodynamics के पॉइंट ऑफ व्यू से। फिर उसके बाद हम देखेंगे work and heat as a path function, ठीक है। यहाँ पर हम समझेंगे कि किस तरह से वर्क और जो हीट है, work and heat both are path function से हम यहाँ पर समझेंगे, ठीक है। देन हम देखेंगे specific heats and latent heat. Specific heat and latent heat हम लोग हमारे स्कूल लेवल से जानते हैं क्या होता है, तो वो उनके हम जो कोरिलेशंस हैं, उनकी जो डेफिनेशंस हैं एज पर Engineering Thermodynamics, वो हम यहाँ पर देखेंगे। और उसके साथ हमारा मॉड्यूल टू खत्म हो जाएगा। यहाँ पर फिर हम लोग जो GATE, SSC, UPSC, IES and हमारे जो यूनिवर्सिटी में इंपॉर्टेंट टॉपिक के न्यूमेरिकल्स हैं वो हम कवर करेंगे और ऐसा कॉन्सेप्ट बिल्ड करेंगे जो हम कि हमको GATE, IES और यूनिवर्सिटी एग्जाम्स सभी में काम आए, ठीक है। तो सभी के लिए हेल्पफुल होने वाला है हमारा मॉड्यूल। देन हम देखेंगे मॉड्यूल नंबर थ्री। मॉड्यूल नंबर थ्री में हम पढ़ेंगे फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics, ठीक है। जैसा कि मैंने बताया था कि हमारे पास तीन लॉ होने वाले, zeroth law, first law and second law. First law of thermodynamics कई बार जो फर्स्ट ईयर का सिलेबस होता है, कुछ यूनिवर्सिटीज में इसको फर्स्ट ईयर के सिलेबस में रखा गया है, basic of basic mechanical engineering या फंडामेंटल ऑफ मैकेनिकल इंजीनियरिंग नाम से बहुत से सब्जेक्ट्स आपको मिलेंगे। स्टेट टू स्टेट ये सिलेबस वेरी करता है। तो कुछ स्टेट्स की यूनिवर्सिटीज ने ये जो फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics है और ये जो मॉड्यूल वन हमने जो देखा, इस सिलेबस को उसने फर्स्ट ईयर में रखा है और मैक्सिमम यूनिवर्सिटीज में ये आपके सेकंड ईयर में यानी कि थर्ड सेमेस्टर से ये स्टार्ट होता है, ठीक है। बट ओवरऑल अगर आप एक GATE एस्पिरेंट है, अगर आप ES की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये थ्रू आउट आपके लिए यूजफुल है, ठीक है। So first law of thermodynamics हम स्टार्ट करेंगे मॉड्यूल थ्री, जिसमें हम जानेंगे कि फर्स्ट लॉ क्या है, ये कहां से आता है, इसका ओरिजिनेशन कैसा होता है, किस चीज से ये रिलेट करता है, वो देखेंगे। उसके बाद जैसा कि हमने मॉड्यूल वन में पढ़ा हुआ है टाइप्स ऑफ सिस्टम, ठीक है, टाइप्स ऑफ सिस्टम मैंने बताया, हम तीन तरह के सिस्टम देखेंगे, open system, close system and isolated system. तो सबसे पहले हम देखेंगे first law for close system, ठीक है। फर्स्ट लॉ में अब द, ये फर्स्ट लॉ के दो टाइप्स देखेंगे हम। फर्स्ट हमने देखा क्लोज सिस्टम के लिए, तो सेकंड डेफिनेटली होगा ओपन सिस्टम के लिए, ठीक है। अब क्लोज सिस्टम में भी दो तरह के हम इसके इंप्लीमेंटेशंस देखेंगे। First will be the first law for process, किसी पर्टिकुलर प्रोसेस के लिए हम ये फर्स्ट लॉ को देखेंगे। उसके बाद देखेंगे first law for a cycle. यहां पर मैं बताना चाहूंगा प्रोसेस क्या होता है और साइकिल क्या होता है, ये हम मॉड्यूल वन में पढ़ चुके हुए होंगे, तो उसके लिए हमको वरी नहीं करना है, ठीक है। देन हम पढ़ेंगे first law for open system, ठीक है। ओपन सिस्टम में एक इंपॉर्टेंट डेरिवेशन आएगा, that is S F E E, स्टडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन, ये बहुत ही यूजफुल होता है और इसका जो कॉन्सेप्ट है ये थ्रू आउट भी, that is आप जब पावर प्लांट इंजीनियरिंग पढ़ोगे, जब आप, अ, आरएसी पढ़ोगे, that is refrigeration and air conditioning का जब सब्जेक्ट पढ़ोगे, तो जहां जहां भी Thermodynamics से रिलेट करने वाले सब्जेक्ट आएंगे वहां वहां हर एक ओपन सिस्टम में यही जो इक्वेशंस है वो यूजफुल होते हैं, ठीक है। ये टरबाइन में यूज होते हैं, ये कंप्रेसर में यूज होते हैं और ये पंप्स में भी यूज होते हैं। सो स्टडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है Thermodynamics का, वो हम कवर करेंगे। उसके बाद हम समझेंगे पी एम एम वन क्या होता है। पी एम एम वन का पूरा नाम मैं आपको बताना चाहूंगा, that is perpetual motion machine of first kind. ये हम देखेंगे, यानी कि ऐसी मशीन जो कि बनाना संभव नहीं है, ठीक है, उसको हम देखेंगे पी एम एम वन क्या होता है। यहां पर एक इंट्रोडक्शन देता हूं उसके बारे में। पी एम एम वन वो है जो कि फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics को वायोलेट करता है, ठीक है। Thermodynamics का एक बेसिक स्ट्रक्चर ये है कि उसके जो लॉज दिए गए हैं, अगर कोई भी प्रोसेस उस लॉ को वायोलेट करता है तो वो प्रोसेस पॉसिबल नहीं हो सकता, ये हमको दिमाग में रखना है हमारे, ठीक है। सो इस आइडिया के साथ ऐसे मशीन्स जो कि फर्स्ट लॉ को वायोलेट करेंगे, that will be known as P M M one, perpetual motion machine of first kind. और यहाँ पर हमारा मॉड्यूल जो थ्री है वो एंड होगा, जिसमें हम कुछ न्यूमेरिकल्स भी जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो GATE में आए हुए उनके सारे न्यूमेरिकल्स हम कवर करेंगे, ठीक है। Then हमारा फोर्थ मॉड्यूल स्टार्ट होगा। फोर्थ मॉड्यूल होगा हमारा सेकंड लॉ ऑफ Thermodynamics, ठीक है। सेकंड लॉ ऑफ Thermodynamics में दो स्टेटमेंट्स हैं, ठीक है। फर्स्ट स्टेटमेंट है आपका Kelvin Planck statement and second statement है आपका क्लॉसियस स्टेटमेंट, ठीक है। सो हम स्टार्ट करेंगे केल्विन प्लैंक स्टेटमेंट से। उसके बाद हम देखेंगे कि हीट इंजन क्या होता है। हम सभी जानते हैं हमारे आसपास जितने ऑटोमोबाइल्स हैं, ठीक है, जितने पावर प्लांट हैं, वो जिस, जिस इक्विपमेंट से ऑपरेट होते हैं that is a heat engine. Heat engine क्या होता है, कितने टाइप का होता है, वो बेसिक इसका एक इंट्रोडक्शन देखेंगे। देन केल्विन प्लैंक स्टेटमेंट का इंप्लीमेंटेशन देखेंगे ऑन अ हीट इंजन, और वहां से हम देखेंगे कि किसी हीट इंजन की थर्मल एफिशिएंसी क्या होती है, इसको कैसे डिफाइन किया जाता है और इसके लिए फॉर्मूला क्या है, ठीक है। उसके बाद हम देखेंगे कॉर्नॉट इंजन। कॉर्नॉट इंजन का जो टॉपिक है ये हमने स्कूल लेवल से पढ़ा हुआ है, बट यहाँ पर भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये एक हाइपोथेटिकल एंड एक आइडियल साइकिल है, ठीक है, एक स्टैंडर्ड साइकिल है जिसको हम रेफरेंस मान करके बाकी साइकिल को जस्टिफाई करते हैं, बाकी किसी भी एग्जिस्टिंग साइकिल को हम लोग कंपेयर करते हैं इससे कि आ, हम ये बोलते हैं यहाँ पर कि किसी भी साइकिल की, किसी भी Thermodynamics साइकिल की या किसी भी इंजन की जो एफिशिएंसी होती है वो कॉर्नॉट इंजन से ज्यादा नहीं हो सकती, उसके बराबर हो सकती है लेकिन उससे ज्यादा नहीं हो सकती। तो इसलिए हम कॉर्नॉट इंजन के बारे में पढ़ेंगे यहाँ पर। फिर हम देखेंगे क्लॉसियस स्टेटमेंट। यहाँ पर बताना चाहूंगा जो क्लॉसियस स्टेटमेंट है और केल्विन प्लैंक स्टेटमेंट जो है वो एक दूसरे के पैरेलल स्टेटमेंट्स हैं, ठीक है, एक दूसरे के पैरेलल स्टेटमेंट है, ठीक। लेकिन केल्विन प्लैंक स्टेटमेंट डील करता है आपका हीट इंजन से और क्लॉसियस स्टेटमेंट डील करता है आपका रेफ्रिजरेटर एंड हीट पंप से, ठीक है।
अब आप जानते हैं यहाँ तक कि सबको हम हम अपने डेली लाइफ में ऑब्जर्व करते हैं कि जो गाड़ी का इंजन होता है या टरबाइन होता है, इससे हमको वर्क मिलता है, हमको पावर मिलती है किसी चीज़ को चलाने के लिए। लेकिन जब मैं बात करता हूँ हीट पंप और रेफ्रिजरेटर की, तो इसको ऑपरेट करने के लिए मुझे पावर सप्लाई करनी पड़ती है। तो ये किस लॉ पे बेस्ड है और ये कैसे काम करता है, ये हम समझेंगे यहाँ पर, ठीक है। फिर हम देखेंगे कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस सीओपी क्या होता है, ठीक है। देन देखेंगे Carnot's theorem and then corollaries of Carnot's theorem देखेंगे। यहां पर हमारा जो मॉड्यूल फोर है वो एंड हो जाएगा और इसके साथ साथ हर टॉपिक के साथ साथ जहां पर भी हमको न्यूमेरिकल्स की जरूरत पड़ेगी वहां पर हम न्यूमेरिकल्स की भी प्रैक्टिस करेंगे। सो, एक बार जब हमारा मॉड्यूल फोर खत्म हो जाएगा उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे हमारा module five, that is entropy. So module five में हम लोग एंट्रोपी के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे कि एंट्रोपी कहाँ से आता है, ठीक है, ये एग्जैक्टली क्या बताता है, ये क्या होता है, इसकी यूनिट्स क्या होती हैं एक्सेट्रा हम पढ़ेंगे। फिर हम देखेंगे कि ये इसमें क्लॉसियस थ्योरम एक आएगा टॉपिक, वो हम देखेंगे क्लॉसियस थ्योरम। देन हम पढ़ेंगे एंट्रोपी के बारे में एंड इनइक्वालिटी ऑफ क्लॉसियस, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस यूनिट का, इस मॉड्यूल का, वो हम देखेंगे। इसका डेरिवेशन आता है यूनिवर्सिटी एग्जाम से जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लस जो इसका फंडामेंटल है, ठीक है, उससे डायरेक्शन ऑफ प्रोसेसेस वगैरह, डायरेक्शन ऑफ हीट फ्लो, इस तरह के जो क्वेश्चन होते हैं वो GATE के एग्जाम्स में डायरेक्टली फ्रेम किए जाते हैं। So GATE point of view से जो हमारा मॉड्यूल फाइव है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ अगर आप एक यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं, ठीक है, अगर आप सेकंड ईयर में हैं या थर्ड सेमेस्टर या फोर्थ सेमेस्टर में हैं, सो इन दैट केस जो हमारा Thermodynamics का सब्जेक्ट है, इसके जो फर्स्ट लॉ वाला टॉपिक है वहां तक तो जनरली जो एक किसी को दिक्कत नहीं होती है, लेकिन जहां जब हम लोग सेकंड लॉ में पहुंचते हैं, जब एंट्रोपी आती है, जब उसके बाद हम लोग अवेलेबल एनर्जी वगैरह वगैरह जब टर्म्स हम देखते हैं, तब हमको सब्जेक्ट बहुत कॉम्प्लिकेटेड लगने लग जाता है। तो हम हमारा जो वीडियो लेक्चर की सीरीज है इसमें हमारा ये ये अप्रोच होगा, ये हमारा इसमें एफर्ट होगा कि आपको जो चीज़ें हैं वो ईजीएस्ट फॉर्म में ईजी टू अंडरस्टैंड मिले आपको, आप हमारी वीडियोस देख के अच्छे नोट्स बना पाएँ और अपनी यूनिवर्सिटी एग्जाम में अच्छा स्कोर कर पाएँ, इस पर हमारा फोकस होगा। साथ ही साथ अगर आप GATE या फिर ES के स्टूडेंट हैं तो हम इन मॉड्यूल्स में पूरा एफर्ट लगाएंगे कि आपको सारे रेलेवेंट कॉन्सेप्ट जो हैं, सारे जो नेसेसरी कॉन्सेप्ट्स हैं वो आपको मिले और हम उस लेवल के क्वेश्चंस और कंसेप्ट आपको डिलीवर करें जिससे आप ES या GATE के क्वेश्चन आराम से क्रैक कर पाएं, ठीक है। सो एंट्रोपी प्रिंसिपल हम पढ़ेंगे लास्ट टॉपिक हमारे फिफ्थ मॉड्यूल में, उसके साथ ही मॉड्यूल फाइव जो होगा एंड हो जाएगा, ठीक है। देन हम स्टार्ट करेंगे module six. So module six that is available energy, availability and irreversibility, ये जो टॉपिक है इसमें हम पढ़ेंगे high grade energy and low grade energy. High grade energy किन एनर्जीज को कहते हैं और लो ग्रेड एनर्जी किन एनर्जीज को कहते हैं, ये हम यहाँ पर देखेंगे। देन हम समझेंगे कि अवेलेबल एनर्जी क्या होती है, अवेलेबल एनर्जी किस चीज को कहते हैं हम लोग, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको इसका एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन देता हूं। जैसे कि हमारे पास हम जानते हैं जब एनर्जी को एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में हम कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। This is the basic law of conservation of energy, ठीक है।
यहाँ पर हम लोग एनर्जी को एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको एक पर्टिकुलर क्वांटिटी में एनर्जी दे दी जाए तो आप उसको पूरी तरह वर्क में कन्वर्ट नहीं कर सकते, ठीक है। अब यहाँ पर जब हम लोग high grade energy and low grade energy पढ़ चुके होंगे तो हमको ये समझ आ चुका होगा कि जो हीट है that is a low grade energy and जो वर्क है that is a high grade energy. ये हमको इस मॉड्यूल में क्लियर होगा, ठीक है। उसके बाद हमको ये समझ आएगा कि हीट को हम पूरी तरह से वर्क में कन्वर्ट नहीं कर सकते, ठीक है। तो हीट का हीट का वो फ्रैक्शन जिसको हम यूजफुल वर्क में कन्वर्ट कर सकते हैं, मैक्सिमम यूजफुल वर्क में कन्वर्ट कर सकते हैं, that is called available energy, ठीक है। So available energy is nothing but the maximum energy which can be converted into useful work, that is known as available energy. वो हम पढ़ेंगे यहाँ पर। डेड स्टेट देखेंगे। डेड स्टेट एक अलग नाम है, लेकिन it is it is nothing but the thermodynamic equilibrium. मैंने आपको बताया अभी कि Thermodynamics इक्विलिब्रियम क्या होता है, that is mechanical, chemical plus thermal equilibrium. अगर कोई सब्सटेंस आपके मैकेनिकल इक्विलिब्रियम में है, केमिकल इक्विलिब्रियम में है, साथ ही साथ थर्मल इक्विलिब्रियम में भी है, तो उसे हम Thermodynamics इक्विलिब्रियम में है ऐसा कहते हैं, ठीक है। और अगर कोई भी सब्सटेंस ये आपके Thermodynamics इक्विलिब्रियम में आ जाए तो उसके बाद वो रिएक्शन वहां के स्टॉप हो जाती है, ठीक है। वहां उसके आगे फिर और फर्दर हमको मूव करना कराना उस प्रोसेस को पॉसिबल नहीं होता है। सो दैट्स उस स्टेट को हम डेड स्टेट कहते हैं, ठीक। Then हम पढ़ेंगे अवेलेबिलिटी, ठीक। Then हम एक्सर्जी के बारे में पढ़ेंगे, what is exergy. Exergy का कॉन्सेप्ट बहुत ही बहुत ही एक वास्ट कॉन्सेप्ट है, ठीक है। कुछ खास एकदम से इसमें नई चीजें नहीं है, लेकिन आपको बहुत चीजें इसमें समझने को मिलेंगी। Then हम देखेंगे सेकंड लॉ एफिशिएंसी। हम जो जब हम हमारा जो सेकंड लॉ का जो मॉड्यूल था, सेकंड लॉ वाले मॉड्यूल में जो हमने एफिशिएंसी देखी होगी, thermal efficiency, that is also known as first law efficiency. और हम हमारे मॉड्यूल सिक्स में देखेंगे सेकंड लॉ एफिशिएंसी, ठीक है। सेकंड लॉ एफिशिएंसी के टॉपिक के साथ हमारा जो मॉड्यूल सिक्स है ये कवर हो जाएगा और हम इस पे बेस्ड कुछ न्यूमेरिकल्स भी इसमें करेंगे, ठीक है, जो कि हमारी यूनिवर्सिटी और GATE पॉइंट ऑफ व्यू से यूजफुल होंगे। सिमिलरली then हम मॉड्यूल सेवन स्टार्ट करेंगे। मॉड्यूल सिक्स के बाद मॉड्यूल सेवन में स्टार्ट होगा आपका प्रॉपर्टीज ऑफ प्योर सब्सटेंस। ये जो मॉड्यूल है ये आगे के सेमेस्टर के लिए बहुत ही ज्यादा एसेंशियल है। जब हम पावर प्लांट पढ़ेंगे, जब हम refrigeration air and air conditioning पढ़ेंगे, ठीक है, that is RAC and power plant engineering, अलग अलग यूनिवर्सिटीज में अलग अलग सेमेस्टर्स में होता है। साथ ही साथ पावर प्लांट इंजीनियरिंग के जो सब्जेक्ट हैं वो हमारे GATE में भी होते हैं, आईईएस में भी होते हैं, ठीक है। तो इसमें प्योर सब्सटेंस का बहुत वेटेज है, ठीक है। प्योर सब्सटेंस के कॉन्सेप्ट अगर आपके वीक हैं तो आपको throughout the subject of thermal engineering, चाहे वो आरएसी हो, चाहे वो पावर प्लांट इंजीनियरिंग हो, चाहे वो अप्लाइड Thermodynamics हो, वहां पर आपको प्रॉब्लम ये देगा, ठीक है। सो इसको हम बहुत अच्छे से कवर करेंगे। एक एक इसके जो कंसेप्ट हैं जिससे न्यूमेरिकल सॉल्व होते हैं, ठीक है, वो हम देखेंगे। साथ ही साथ जहां से डायरेक्ट थ्योरी क्वेश्चन फ्रेम होते हैं, कंडीशनल क्वेश्चन फ्रेम होते हैं, assertion and reason type question frame होते हैं, वो सारी चीजें हम यहाँ पर कोप अप करने की पूरी कोशिश करेंगे, ठीक है। तो हम पढ़ेंगे इसमें PV diagram for pure substance, ठीक है, हम देखेंगे कि फर्स्ट ऑफ ऑल देखेंगे कि प्योर सब्सटेंस क्या होता है। यहाँ पर बताता हूं मैं कि प्योर सब्सटेंस ऐसा सब्सटेंस को कहते हैं जिसका केमिकल कंपोजिशन जो होता है वो होमोजीनियस होता है, ठीक है, throughout the given quantity, यानी कि नंबर ऑफ सब्सटेंसेस का, नंबर ऑफ मैटर का मिश्रण नहीं होता, कोई एक सिंगल मैटर होता है, कोई एक सिंगल केमिकल कंपोजिशन वाला मैटर ये होता है। जैसे कि वाटर की बात करूं, किसी कंटेनर में अगर वाटर है तो उस पूरे कंटेनर में मैं बोलूंगा कि एक प्योर सब्सटेंस वहां पर है, ठीक है, क्योंकि वाटर का chemical formula that is H two O, that is constant to chemical composition जो है वो गिवन वॉल्यूम में कांस्टेंट है। सो ऐसे सब्सटेंस को हम बोलते हैं प्योर सब्सटेंस, ठीक है। लेकिन वही वाटर में अगर मैं कोई दूसरा केमिकल मिला दूं जो कि उसके साथ रिएक्ट करके कोई नया कंपाउंड फॉर्म नहीं करता है, ठीक है, ऐसे केसेस में वो प्योर सब्सटेंस नहीं होगा। जैसे कि मैं वाटर में ऑयल मिला दूं, ठीक है, सो ये अब प्योर सब्सटेंस नहीं रह जाएगा, ठीक है। सो फिर हम प्योर सब्सटेंस में देखेंगे पीटी डायग्राम। हम यहाँ पर बेसिकली जो वाटर है उसके लिए पीटी डायग्राम देखेंगे, जिसमें हम ट्रिपल पॉइंट का कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे कि ट्रिपल पॉइंट क्या होता है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। उसके बाद हम देखेंगे TS and HS diagram, ठीक है, that is temperature versus entropy and enthalpy versus entropy diagram, ठीक, ये हम पढ़ेंगे। Then quality and dryness fraction हम लोग पढ़ेंगे, क्वालिटी ऑफ वेपर, ठीक है, वेपर क्या होता है, जब हम किसी लिक्विड को हम हीट करते हैं तो वो लिक्विड स्टेट से गैसियस स्टेट में जाता है, तो जो लिक्विड का गैसियस स्टेट है that is known as vapour, ठीक है। सो उस वेपर की क्वालिटी को हम समझेंगे कि क्या मतलब होता है किसी वेपर की क्वालिटी का, ठीक है, वो देखेंगे। फिर स्टीम टेबल्स हैं, स्टीम टेबल में हम क्या करते हैं, अलग अलग प्रेशर एंड टेम्परेचर पर जो enthalpy, entropy and specific volume है किसी पर्टिकुलर मैटर का, दैट uh, वो हम डिस्कस करते हैं, ठीक है। अब यहाँ स्टीम की बात करते हैं जब हम, तो ये जो स्टीम होता है that is nothing but the the vaporised form of water. Water को जब हम लोग वेपराइज करते हैं या वाटर को जब हीट करते हैं तो वाटर का जो गैसियस फेज मिलता है that is known as steam. अब यहां पर आपको बताना चाहूंगा जो स्टीम वर्ड है that is specifically used for water vapour, ठीक है, वाटर वेपर को ही हम स्टीम बोलते हैं, ठीक, और किसी भी दूसरे लिक्विड के गैसियस फॉर्म को हम स्टीम नहीं बोलते हैं, ये यहां पर हमको पता होना चाहिए, ठीक है। इसके साथ हमारा ये मॉड्यूल खत्म हो जाएगा। इस पे हम जो ES में और यूनिवर्सिटी में आए हुए क्वेश्चन है वो भी पूरे कवर करेंगे। देन हमारा लास्ट मॉड्यूल स्टार्ट होगा, दैट इज थर्मोडायनामिक रिलेशनशिप। अब इस मॉड्यूल को स्टार्ट करने के लिए सबसे एसेंशियल ये होगा कि आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग हो पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशंस की, ठीक है। आपको जो चेन रूल वगैरह होते हैं मैथमेटिक्स में, जो डिफरेंशियल्स होते हैं, उनका कॉन्सेप्ट पता हो। मैं यहाँ पर कोशिश करूंगा आपको कुछ उसकी ब्रीफिंग दूं ताकि आपको आसानी हो इसको सॉल्व करने में, ठीक है। सो वहां पर हम Thermodynamics, Thermodynamics रिलेशनशिप्स में सबसे पहले देखेंगे मैक्सवेल इक्वेशन, देन हम देखेंगे टीडीएस इक्वेशन, देन देखेंगे कि जूल केल्विन इफेक्ट क्या होता है, ठीक है।
जूल कैल्विन इफेक्ट देखेंगे, देन हम स्टार्ट करेंगे Clausius Clapeyron equation and then last topic होगा हमारा गिब्स फेस रूल। इन सारे टॉपिक्स को कवर करने के बाद हमारा जो इंजीनियरिंग Thermodynamics या कह लें Thermodynamics है वो सब्जेक्ट पूरी तरह से कवर हो जाएगा। तो इसको जब अगर हम लोग starting to end step by step अगर हम लोग प्रैक्टिस करते हैं तो हमारे पास एक बहुत ही अच्छा फाउंडेशन क्रिएट होगा Thermodynamics का। यहाँ पर हमको बहुत ध्यान देने की जरूरत है क्योंकि Thermodynamics एक बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड सब्जेक्ट है, ठीक है। यहाँ पर बहुत से स्टूडेंट्स जब Thermodynamics पढ़ते हैं तो बहुत डिमोटिवेटेड फील करते हैं क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि चीज़ें बहुत कॉम्प्लिकेटेड हैं और बहुत ही ज़्यादा, अ, मतलब आउट ऑफ their reach हैं, वो समझ नहीं पाते हैं चीज़ों को। तो यहाँ पर मेरी कोशिश रहेगी कि आप लोगों को ईजिएस्ट फॉर्म में चीज़ें अवेलेबल हों, ठीक है। सो ये हमारा सिलेबस रहा। अब हमको इस सिलेबस के साथ साथ, ठीक है, हमारे रेफरेंस के लिए कुछ अच्छी बुक्स भी होनी ज़रूरी हैं, जिसको हम जो टॉपिक्स यहाँ नहीं हो पाते हैं, अगर वैसे तो पूरी कोशिश की जाएगी कि हर टॉपिक डील कर दिया जाए आपको, लेकिन नोट्स बनाने के लिए और कॉम्पिटिशन एग्जाम की प्रिपरेशन करने के लिए Thermodynamics के आपके पास अच्छे बुक्स होने चाहिए, ठीक है। तो कुछ बुक्स के मैं नाम आपको सजेस्ट करता हूं, ठीक है। अगर आप, अ, यूनिवर्सिटी पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो आपके पास ये दो बुक्स होनी चाहिए। फर्स्ट है R K Rajput, R K Rajput Thermodynamics by R K Rajput, या फिर engineering thermodynamics by R K Rajput की एक बुक आती है। इन्होंने दो बुक लिखी हुई है, एक मिलेगी आपको Thermodynamics या engineering thermodynamics, engineering thermodynamics, okay, और एक बुक मिलेगी आपको thermal engineering by R K Rajput, thermal engineering. ये जो बुक है इसमें पावर प्लांट का पोर्शन, आईसी इंजन का पोर्शन, Thermodynamics का पोर्शन, अप्लाइड Thermodynamics का पोर्शन, बहुत सारे जो थर्मल के मेजर जो सब्जेक्ट्स हैं वो इसमें एक साथ कोप अप किए गए हैं, ठीक है। और इसमें बेसिकली आपका जो इंजीनियरिंग Thermodynamics है या जिसको हम, जिसको हम क्लासिकल Thermodynamics बोलते हैं, बस वो कॉन्सेप्चुअल लेवल पर उसको कवर किया गया है, ठीक है। एक ये बुक हम रख सकते हैं अगर हम यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हो। अगर आप यूनिवर्सिटी के साथ साथ GATE IES की तैयारी करना चाहते हैं और, और, और आप एक बहुत अच्छी स्टैंडर्ड बुक चाहते हैं जिसमें जिसमें ज़्यादा न्यूमेरिकल्स तो नहीं लेकिन कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे दिए हुए हो, सो that is PK नाग। आप पीके नाग रिफर कर सकते हैं उस केस में, PK Nag engineering thermodynamics by PK Nag, okay. अगर आपको बहुत अच्छी बुक्स पढ़ने की आदत है, ज़्यादा थ्योरी आपको चाहिए, ज़्यादा कंटेंट अगर आपको चाहिए, कंटेंट पीके नाग का बहुत अच्छा है लेकिन चीज़ें इसमें शॉर्ट में दी है, ज़्यादा डिस्क्रिप्शंस नहीं दिए गए हैं, हर चीज़ों को ज़्यादा इलेबोरेट नहीं किया गया, ज़्यादा रियल लाइफ एग्जांपल्स या, अ, रियल लाइफ डायग्राम्स पिक्चर्स आपको इसमें नहीं मिलेंगे। तो अगर आप बहुत ज़्यादा, अ, थ्योरी पसंद करते हैं बुक्स में, आपको बहुत, अ, ज़्यादा कंसेप्ट चाहिए, तो उस केस में आप, अ, रिफर कर सकते हैं Cengel and Bowles, Cengel and Bowles, ठीक है। ये भी है Thermodynamics की बुक।
An approach to thermodynamics नाम से ये बुक आपको मिल जाएगी मार्केट में। ये बहुत, ये तीनों बुक बहुत अच्छी हैं। इतनी, ये अगर तीनों में से कोई भी दो बुक्स आपके पास हैं तो बहुत ही अच्छा आपके पास टेक्स्ट अवेलेबल है जिसको रिफर करके आप अपने नोट्स बना सकते हैं एंड कंपटीशन के लिए एंड अपने यूनिवर्सिटी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर सकते हैं। सो, आज के इस वीडियो में हमने जो Thermodynamics का सिलेबस हम फॉलो करने वाले हैं और जो डिफरेंट मॉड्यूल्स होंगे वो डिस्कस किए, ठीक है। आने वाले वीडियो में हम हमारा मॉड्यूल वन स्टार्ट करेंगे Thermodynamics का, that is introduction to thermodynamics, ठीक है। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और नीचे बने बेल आइकन को जरूर दबाइए ताकि हमारे लेटेस्ट अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। मेरे और मेरे GATE academy plus team की तरफ से आप सभी को थैंक यू।